Hello friends, welcome to study with Swati YouTube channel. आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed 1st semester से जो आपका ऑप्शनल पेपर है, पेपर 4। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं value and peace of education को लेकर के, यानी मूल्य एवं शांति की शिक्षा जो आपका सब्जेक्ट है, इसमें से हम कुछ Important MCQs को लेकर के बात करने वाले हैं आज के अपने इस वीडियो में। प्रीवियस वीडियो की बात की जाए तो इस सब्जेक्ट से हमने कई सारे वीडियोस अपलोड किए हैं। इसके लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहां पर value and peace of education का मैंने अलग से, अ, बना रखा है प्लेलिस्ट, वहां पर लाइन से सारे वीडियोस मिल जाएंगे, वहां से आप चीज़ों को पढ़ सकते हैं। चूँकि टाइम बहुत कम बचा है और जहां से भी मुझे सब्जेक्ट से जो भी MCQs अवेलेबल हो पा रहे हैं आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, तो जो भी चीज़ें मिल रही हैं तो आप उन्हें अच्छे से पढ़ते जाइए। अगर हम बात करें पेपर 1 की, तो सभी यूनिट्स जो कि है philosophical and sociological perspective of education, तो 4 यूनिट हैं आपकी, चारों कंप्लीट करा दी गई हैं। लगभग वहाँ पर आपको 500 क्वेश्चंस एक, अ, सब्जेक्ट में मिलेंगे यूनिट वाइज कवर करते हुए। इसी तरह पेपर 2 की बात करें, साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन, तो उसमें भी ऐसे ही तीन, साढ़े तीन सौ, चार सौ आपके MCQs हैं सभी यूनिट्स के कंप्लीट। और उसके बाद पेपर 3 की बात करें Technological Perspective Of Education की, तो वहाँ भी आपके सभी यूनिट्स कंप्लीट करा दिए गए हैं और लगभग 400 से ज़्यादा ही MCQs आपके सब्जेक्ट से आपको यूनिट वाइज मिलेंगे। अगर हम बात करें optional paper innovation in education की, तो उसके भी काफ़ी सारे MCQs मैंने बताए हैं यूनिट वाइज, तो उन्हें भी आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको सभी का अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। चूँकि मैंने एक कंपलसरी बनाया था, अ, जिसमें कंबाइंड बनाया था, जिसमें सभी आपके सब्जेक्ट इंक्लूड थे, अ, पेपर 1, 2, 3 और 4। अभी मैंने अलग से बना दी है, जैसे पेपर 1 की अलग है, 2 की अलग, 3, 4 और ऑप्शनल पेपरों की अलग है। तो इसके लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर विजिट करें। अगर आपको कोई फ़ाइल वगैरह बीएड से रिलेटेड चाहिए तो उसको भी मैंने बता, बता रखी है, उसे भी वहीं आप, अ, चेक करके बना सकते हैं। चूँकि हमारा फास्ट रिवीजन है, टाइम कम बचा है, तो हम अपने MCQs को की ओर बढ़ते हैं, जिसमें हमारा ये पार्ट 4 है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 15 तक इसके प्रीवियस वीडियो में 15 क्या हमने लगभग 40 क्वेश्चंस कराए थे प्रीवियस वीडियो में। नंबरिंग इधर उधर है, ठीक है, तो आप नंबरिंग पर मत जाइए, क्वेश्चंस जो भी बताए जा रहे हैं आप उन्हें ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर 16 से शुरू करते हैं और लगभग 30 MCQs आज के इस वीडियो में अबव भी हो सकते हैं, तो मिलेंगे। चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन ये कहलाएगा, 16 नंबर है। साथी समूह में बच्चा किसके प्रति अपने आप को उत्तरदायी समझता है, ये प्रश्न पूछा है। तो यहाँ पर इसके 4 ऑप्शन हैं।
तो इसका करेक्ट आंसर भी हो जाएगा समूह के नेता के प्रति, यानी जो अगर साथी समूह में बच्चा अपने आप को नेता ही समझेगा, ठीक है, बड़े जब समूह में अपने आप को नेता समझते हैं तो बच्चे तो छोटे ही होते हैं, तो अगर उन्हें उत्तरदायित्व दिया जाता है तो वह समूह के नेता के प्रति अपना उत्तरदायित्व समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन देख लेते हैं। सेवनटीन पूछा है, बोध के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है। सेवनटीन की बात करें तो यहाँ पर बोध के विषय में सत्य कथन नहीं है पूछा है। तो अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, यह सामूहिक होता है। बोध जो होता है यह सामूहिक होता है, ऐसा कहना असत्य है क्योंकि यह व्यक्तिगत और सामूहिक दोनों होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन देख लेते हैं। एटीन पूछा है, साथी संबंधों में विविधता के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है। यहाँ पर साथी समूह के संबंध के बारे में विविधता पूछा है। तो यहाँ पर जीवन लक्ष्य की समानता, ये ज़रूरी नहीं कि जीवन लक्ष्य जो है हमारा जीवन में जो लक्ष्य है उसमें समानता देखने को मिले, क्योंकि विविधता है तो चीज़ों में भी असमानता दिखेगी, समान चीज़ें नहीं दिखेंगी। करेक्ट आंसर यहाँ पर एटीन का डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, आक्रामकता के विषय में कौन सा कथन सत्य है। सत्य पूछा है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो आक्रामकता क्या है? आक्रामता, आक्रामकता जो होती है एक तरह से आक्रोश, गुस्सा, ये चीज़ों से रिलेट करता है। तो यहाँ पर नाइनटीन की बात करें तो किशोरों का आक्रामक व्यवहार अशाब्दिक होता है, यानी उनकी जो लैंग्वेज होती है, अगर हम बात करें टीनेजर्स की तो उनमें देखने को काफ़ी कुछ अशब अशब्द अशाब्दिक चीज़ें भी मिलती हैं जिनका शब्द सही नहीं होता। ऐसा क्यों होता है? ऐसा आक्रामकता के कारण होता है, यानी जो बिहेवियर उनका चेंजेस जो देखने को मिलता है उनके कारण होता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर नाइनटीन का सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी। ट्वेंटी पूछा है, निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य नहीं है, कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तो ट्वेंटी का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। साथियों के कारण समाजीकरण बाधित होता होता है, यह कहना जो है वो सही नहीं है, क्योंकि जो साथी जो समूह में बच्चे होते हैं सात चीज़ें, अब समाजीकरण में विद्यालय आ गया तो क्या विद्यालय जो है वो समाज में जो विद्यालय में तो सभी साथ में पढ़ते हैं, तो क्या वो बाधा उत्पन्न करेगा? तो ऐसा कहना सही नहीं है कि साथियों के कारण समाजीकरण बाधित होता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्नांकित में से कौन सा कारक रसेल के अनुसार चारित्री चरित्र का आधार नहीं है? चरित्र से संबंधित बोलेंगे जीवन शक्ति चरित्र से संबंधित है, संवेदनशीलता भी हमारी और साहस भी हमारा कहीं ना कहीं चारित्रिक चीज़ों से, करेक्टरिस्टिक्स से रिलेट करते हैं, जबकि नैतिकता जो है नैतिक चीज़ों में आ जाएगा। हमारे चरित्र से संबंधित पूछा है तो ये तीन हो जाएंगे, नैतिकता हमारा अलग से हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नांकित में से कौन सा नैतिकता की विशेषता नहीं है, यह पूछा है। तो यहाँ पर विशेषता नहीं है पूछी है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर इस क्वेश्चन का ए हो जाएगा, यशमान हेतु कल्याण करना नैतिकता की विशेषता नहीं है। ठीक है, बाकी आंतरिक प्रेरणा, सार्वजनिक कल्याण, समूह के मान, मानक दंडों के अनुरूप व्यवहार, ये सभी करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री देख लेते हैं, निम्नांकित में से कौन समाज अनुकूलन व्यवहार नहीं है? तो यहाँ पर पुरस्कार की इच्छा करना समाज अनुकूलन व्यवहार नहीं है। ठीक है, क्योंकि समाज की बात आ गई तो दूसरों का हित करना, यातायात के नियमों का पालन करना, स्वेच्छा से दान देना, ये सारी चीज़ें चीज़ें समाज से रिलेट करती हैं। जबकि पुरस्कार की इच्छा तो स्वयं के लिए हो गया ना, स्वयं की इच्छा से चीज़ें या स्वयं के अनुकूलन व्यवहार में आ जाएंगी चीज़ें। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ट्वेंटी थ्री का बी हो जाएगा, पुरस्कार की इच्छा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर ट्वेंटी फोर है, निम्नांकित में से चरित्र का विकास के लिए क्या आवश्यक है? तो यहाँ पर चरित्र का विकास पूछा है, तो कक्षा में चरित्र का व्याख्यान करना, खाली व्याख्यान कर देने से कुछ नहीं होता। टीवी देख लेना कि अच्छी अच्छी चीज़ें देख लें और हम अपनी भैया लैंग्वेज का यूज़ करेंगे, टीवी देख रहे हैं तो देख रहे हैं। विद्यालय का असहयोग, मतलब विद्यालय में पूरी तरह से जो बालक या बालिका हैं उनको सहयोग न मिलना चीज़ों में, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा है चरित्र के विकास के लिए आवश्यक है तो सदाचार युक्त वातावरण। जब भी हम इन्वायरमेंट की बात करते हैं तो अगर वह अच्छा होगा, जिन चीज़ों में हम जैसा इन्वायरमेंट रखेंगे वैसा ही विकास होगा बालक का। तो इसलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर ट्वेंटी फोर का सी हो गया। नेक्स्ट देखेंगे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव है, वॉटसन ने व्यवहार के लिए किसको महत्वपूर्ण माना था? तो यहाँ पर उद्दीपन अनुक्रिया दोनों को वॉटसन, जे बी वॉटसन ने व्यवहार के लिए महत्वपूर्ण माना था। जे बी वॉटसन ने अपना व्यवहारवादी सिद्धांत दिया, इनमें इन चीज़ों को महत्वपूर्ण बताया, यानी एस आर स्टिमुलस और रिस्पॉन्स को इन्होंने सही बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स देख लेते हैं। ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर पूछा है, नए उ आबंधन का निर्माण होता है। तो यहाँ पर अनुकूलन के नियम से नए उ आबंधन का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे ट्वेंटी सेवन, निम्नांकित में से कौन रणनीति परिवार द्वारा शांति के लिए निर्माणकारी व्यवहार हेतु नहीं अपनाई जाती? तो यहाँ पर सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार करना जो है वह निर्माणकारी व्यवहार हेतु नहीं अपनाई जाती, जबकि बच्चे से व्यवहार, घर का वातावरण, शिक्षा को महत्व, इन सभी चीज़ों को हम निर्माणकारी व्यवहार में लाएंगे। नहीं अपनाई जाने वाली चीज़ डी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी एट देख लेते हैं। ट्वेंटी एट पूछा है, अवांछित व्यवहार को हतोत्साहित करने के लिए शिक्षा को क्या नहीं करना चाहिए? तो यहाँ पर हतोत्साहित की बात कर दी, यानी उत्साह को कम करने के लिए शिक्षक को क्या नहीं करना चाहिए। तो उत्साह को कम करने की बात की है तो माना कि बच्चा ठीक नहीं है या कह देना ही हतोत्साहित करने जैसी बात आ गई। हतोत्साहित करने के लिए शिक्षक शिक्षक को यह नहीं कहना चाहिए। बच्चा ठीक नहीं नहीं जैसे ही आ जाएगा तो बच्चे के लिए निगेटिव आ जाएगा ये चीज़ें। नियमित दिनचर्या का पालन करना, निष्पक्ष रहना, पुरस्कार का प्रयोग, ये सभी उत्साह को बढ़ाते हैं। तो ये सभी करेक्ट हो जाएंगे, जबकि 28 का डी इनकरेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे 29, 29 पूछा है सात सकारात्मक व्यवहारिक सहायता या सहयोग के लिए शिक्षा को क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर व्यवहार के पर्याप्त विकल्प रखना ये जो है शिक्षक को करना चाहिए। करेक्ट आंसर यहाँ पर 29 का डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी, थर्टी है निम्नलिखित निम्नलिखित क्रियाओं में कौन सी मौखिक हिंसा है। मौखिक हिंसा पूछ लिया कौन सी है इनमें से, तो गालियाँ देना, चूँकि हम मुंह से काम कर रहे होते तो ये मौखिक हिंसा कहलाता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर थर्टी का सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी वन है, निम्नांकित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। इनकरेक्ट आपको फाइंड करना है। ध्यान रखना सत्य और असत्य का काफ़ी बार बच्चे इन्हीं में कंफ्यूज होकर के आंसर गलत कर देते हैं। तो यहाँ पर झूठा आरोप लगाना शारीरिक हिंसा है, यह कहना गलत है। शारीरिक हिंसा मतलब मारपीट, लड़ाई झगड़ा, ये आपका शारीरिक हिंसा कहला कहलाया जाएगा। झूठा आरोप लगाना ये आपका मौखिक हिंसा के अंतर्गत आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये इनकरेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू देख लेते हैं, निम्नांकित में से कौन सा हिंसा का मोर्चा है। तो यहाँ पर हिंसा का मोर्चा भ्रष्टाचार को बताया गया है। करेक्ट आंसर यहाँ पर थर्टी टू का ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, थर्टी थ्री पूछा है, निम्नांकित में से कौन सा विकल्प हिंसा के मुख्य पांच खतरों में शामिल नहीं है। पांच खतरों में शामिल नहीं है यह पूछा है। तो भौगोलिक खतरा जो है वह जो है हिंसा के पांच खतरों में शामिल नहीं है, जबकि सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक ये सभी खतरा जो है पांच खतरों में शामिल होंगे हिंसा के। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर देख लेते हैं। थर्टी फोर पूछा है, मीडिया हिंसा फैलाने के लिए निम्नांकित में से किस प्रकार जिम्मेदार है। तो यहाँ पर हिंसक फिल्मों के प्रसारण द्वारा, बच्चों को हिंसक वीडियो गेम के कारण, विवादास्पद बयानों को प्रमुखता से दिखा प्रमुखता से दिखाने के कारण, इन सभी के लिए ये जिम्मेदार है। अगर हम बात करें मीडिया हिंसा की, मीडिया भी जो है हिंसा फैलाती है एक तरह से, चीज़ों को दिखा करके कि यहाँ दंगे हुए, इस देश में, इस देश ने ऐसा किया वैसा किया, तो ये भी कहीं ना कहीं मीडिया हिंसा कहलाती है। करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो गया। थर्टी फाइव देख लेते हैं, निम्नांकित में से कौन सा विकल्प विवादों को शांतिपूर्ण हल की हल की प्रक्रिया में शामिल नहीं है? तो यहाँ पर न्याय की स्थापना करना जो है वह शांतिपूर्ण हल की प्रक्रिया में शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स देख लेते हैं। योग दर्शन के प्रणेता कौन है? जब भी हम पतंजलि महोदय की बात करते हैं तो यह योग दर्शन के प्रणेता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सेवन है, संसारिक दुखों से मुक्ति का अष्टांगिक मार्ग बताया, किसने बताया है? तो महात्मा बुद्ध ने सांसारिक दुखों से मुक्ति का अष्टांगिक मार्ग बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य की शिक्षा दी गई है, किसमें दी गई है? तो जब भी हम जैन धर्म की बात करते हैं तो इसमें अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य की शिक्षा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी नाइन, शांति शांति निकेतन तथा विश्व भारती की स्थापना किसने की? तो यहाँ जब भी हम रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करेंगे तो इन्होंने शांति निकेतन तथा विश्व भारती की स्थापना की। यहाँ आपके लिए प्रश्न है, शांति निकेतन की स्थापना टैगोर जी ने कब की और विश्व भारती की भी स्थापना, शांति निकेतन और विश्व भारती की स्थापना टैगोर जी ने कब की? इसका आप आंसर कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह के महत्व को बताया, किसने बताया? तो जब भी हम महात्मा गांधी की बात करें तो इन्होंने सत्य, अहिंसा, क्योंकि महात्मा गांधी जी सत्यवादी थे, अहिंसावादी यानी हिंसा न करने वाले, सत्याग्रह यानी सत्य के लिए आग्रह करने वाले थे, इन सभी को महत्वपूर्ण वो मानते थे। अगर हम बात करें महात्मा गांधी की, 1937 में महात्मा गांधी द्वारा किस शिक्षा नीति को लाया गया, ठीक है, उसको आपको कमेंट में बताना है। 41 देख लेते हैं, निम्न निम्नवत में से कौन सी घटना कौन सी घटना को तनाव का स्रोत कह सकते हैं या मान सकते हैं? तो विवाद करना, जब भी देखिए घर में विवाद होता है, झगड़ा होता है, ठीक है, तो यह तनाव का कारण बन जाता है, तो यह घटना करेक्ट हो जाएगी। 42 देख लेते हैं, निम्नवत में से कौन तनाव प्रबंधन की तकनीकी नहीं है? तो यहाँ पर अगर हम बात करें चिंताग्रस्त रहना, तो यह तनाव प्रबंधन की तकनीक नहीं है, जबकि व्यायाम करना, सामाजिक जुड़ाव, परिस्थिति के साथ सामंजस्य स्थापित करना, ये तनाव प्रबंधन की तकनीकी हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो गया। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम 42 नंबर क्वेश्चंस पर रुकेंगे। इसके नेक्स्ट वीडियो में रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस को लेकर के बात की जाएगी। तो उम्मीद और आशा है आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया है तो आप अपने दोस्तों, सहपाठियों या फिर जहां भी आप जुड़े हैं, जैसे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप पर भी इन वीडियोस को शेयर करें, ताकि और भी ज़्यादा संख्या में बच्चे जुड़ करके हमसे प्रश्न पूछें, ठीक है, अपनी चीज़ों को लेकर के आएँ। और अगर बच्चे ज़्यादा जुड़ेंगे तो हम जल्द ही सुपर टेट, यूपी टेट और सी टेट की तैयारी भी इसी चैनल के माध्यम से करवाएंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, keep watching and share to others.